हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग दोस्तों कल के पूछेगे questions का जवाब और सही उत्तर देने वाले 10 viewers का नाम वीडियो के लाश्ट में बताऊंगे लेकिन आज का सवाल जवाब और current updates पहले शुरू करते हैं दोस्तों हम डेली का update डेली लेके आते हैं जिससे आप आज के आज updates को पा सके और current update रहे तो एक like comment और subscribe तो बनता है जिसमें आपका कुछ ने जाता बिल्कुल free है लेकिन हमारा motivation होता है जो हमें और अच्छा content आपके लिए लाने को प्रेवित करता है तो आए शुरू करते है आज के वीडियो को दोस्तों आज का प्रेस जिसके जवाब आपको देने हैं comment में वे इस प्रकार है पहला सरप्रतम किसने कहा कि सुतन्दता मेरा जन्मसिद अजिकार है दूसरा मोहन जोदुर को अन्ने किस एक नाम से भी जाना जाता है तीसरा साहनामा किसकी कृती है चौ उतर है गोल्ड अपोलो मंत्री मंडल ने उच अस्तरिय समीती की सिफारिस पर एक देश एक चुनाव के प्रस्ताप को मंजूरी दी है इस समीती के अध्यक्ष कौन है उतर है रामनात कोविंद किसानों की आय बढ़ाने के लिए केंदर सरकार ने किस योजना को जारी रखन नगरों में सराब और मांस की बिक्री बैन करने का एलान किया है उतर है नर्मदा पहली बंदे मेट्रो किस रूट पर चलने जा रही है उतर है एहमदाबाद भुज एसिया चेंपिंसिप प्रोफी में भारत अब तक पाकिसान को कितनी बार हरा चुका है उतर है दस स्पेस म पहला वोड किसे अमेरिकी एस्ट्रोनोट ने डाला था उतर है डेविड वॉल्फ अब कोईंटर्स को नौट करे हर साल 19 सितंबर को पूरी दुनिया में अंतराश्ट्रिय समुद्री डाकू की तरह बात करे दिवस बड़े अनोखे तरीके से मनाया जाता है आस्ट्रेलिया के मसबूर मैलवर्ण विश्व विद्याले ने नई दिल्ली में अपना पहला ग्लोबल सेंटर स्थापित किया है केंद्रिय मादमिक सिक्षा बोर्ड ने 2025 की बोर्ड परिक्षाओं के लिए नौवी और ग्यारवी की कक्षा के चात्रों का पंजी करन 18 सितंबर से सुरू कर होते पर हस्ताक्षर किये हैं पांगला देश में प्रोफेसर मोहमद यूनोस की अववाई में सरकार ने सेना के अदकारियों को कारेकारी मजिस्ट्रेट की शक्तियां दी है कानुन विवस्था को मजबूत किया जा सके अमेरिका के फेडरल विजर्बुद ने चार साल एक साथ चिनाव कराने की प्रक्रिया को लागू किया जा सकेगा। क्रांती सतत डवाचार पर आधारित दो दिवसिये सम्मेलन का उध्वाटन किया। त्री लंका में राष्टपती चुनाव के प्रचार का अंतिम चरण 18 सितंबर को समाप्त हो गया है। 1893 में इसी दिन स्वामी वीवेकानंद ने सिकागो में एतिहासिक भाषन दिया था। दोस्तों अब बात करते हैं कल के पूछे गए प्रचनों के जिनके उतर इस प्रकार हैं। दोस्तों आंसर करने से आपका रिविजन ही होगा। आप कहीं भी दो मिनट का टाइम निकाल सकते हैं। और मोवाइल के बटन पे तो आपका स्पीड है। उम्मीद करती हूँ कि आप अपने करियर के सफर में हमारे मेनत को भी एक छोटा सा जगे देंगे। थैंक्स पॉर वाचिंग इस वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।